आज बनाएंगे बच्चों के लंच बॉक्स के लिए एकदम अलग और बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी जो सभी को बहुत पसंद आती है और इसे हम बनाएंगे बहुत ही इंस्टेंट तरीके से। तो आज हम बनाने वाले हैं पाव भाजी की रेसिपी, क्योंकि बच्चों को हमेशा कुछ अलग चाहिए होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है एक पैन या कढ़ाई, इसमें डाल देंगे दो टेबलस्पून बटर, साथ में दो चम्मच हमने यहाँ पर ऑयल भी लिया है जिससे ये जले ना। साथ में इसमें डाल देंगे सात से आठ लहसुन चॉप करके, दो से तीन यहाँ पर ग्रीन चिली चॉप करके और इन्हें अच्छे से भून लेंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। अब यहाँ पर मैंने ये एक बड़े साइज़ का प्याज बिल्कुल बारीक चॉप करके लिया है, इसे भी अच्छे से भूनना है। प्याज का कलर बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करना है, हल्का गुलाबी हो जाए बस इतना ही। तो आप इसे भी अच्छे से भून लें। अब आप देख सकते हैं प्याज का कलर हमारा एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया, हल्का गुलाबी सा हो गया है। इतना ही हमें इसे कुक करना है, बहुत ज़्यादा रेड कलर नहीं करना है। अब हम इसमें डालेंगे बाकी की चीज़ें। तो हमने यहाँ पर ये दो गाजर ली है बिल्कुल बारीक चॉप करके, साथ में हमने दो छोटे साइज़ की शिमला मिर्च भी बारीक चॉप करके ली हैं, इन्हें भी बहुत अच्छे से भूनना है। ये पाव भाजी के लिए आपको पहले से कोई प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, बस आप सारी सब्जियों को चॉपर से चॉप कर लें और बस इसे इस तरह से इस्तेमाल कर लें। सारी सब्जियों को बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है हमको, बस इसका कच्चापन निकल जाए बस इतना ही। साथ में इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर मटर। तो मटर मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून के लगभग लिए हैं। ये फ्रोज़न मटर है तो इसमें ज़्यादा कुकिंग प्रोसेस नहीं करनी पड़ेगी। अगर आपके पास फ्रेश या कच्चा है तब आप उसे बॉईल करके लाएँ। तो इसे भी बहुत अच्छे से हम इसमें मिक्स कर लेते हैं। अब हम यहाँ पर लेंगे ये दो बारीक कटे हुए टमाटर। तो हमने सारी चीज़ों को चॉपर से चॉप कर लिया है। चॉपर से चॉप करने से ये जल्दी से इसका जो कुकिंग प्रोसेस है फटाफट से होता है और बहुत जल्दी से कुकिंग भी हो जाती है। तो टमाटर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिए हैं और इसे भी साथ में अच्छे से मिक्स कर लिया है। सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें बॉईल किए हुए आलू भी डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिन्हें पहले ही बॉईल करके और इनका छिलका उतार लिया और हाथों से मैश कर लिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से भूनना है हमको दो से तीन मिनट के लिए। सब्जियाँ हमारी धीरे धीरे कुक होती ही रह रही हैं क्योंकि सारी सब्जियाँ बहुत ही बारीक हैं और बहुत ही अच्छे से कुक हो गई हैं। आलू एकदम लास्ट में ही डालना है हमको सबके साथ में। अब इसमें डाल देंगे हम यहाँ पर दो टेबल स्पून भर कर काश्मीरी रेड चिली पाउडर, दो टेबल स्पून पाव भाजी मसाला और साथ में स्वाद अनुसार नमक। तो हम इसमें पानी डालने वाले हैं, इसलिए हम इसमें नमक की क्वांटिटी उस हिसाब से ऐड कर रहे हैं। तो अब इसको अच्छे से हमें मिक्स करना है, सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है हमको। और इसके बाद जब ये भून जाएगा तब हम इसमें पानी की क्वांटिटी ऐड करेंगे।
सब्जियों के साथ सारे मसाले हमारे मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो आपको जितनी ग्रेवी पसंद हो उस हिसाब से आप पाव भाजी के लिए पानी रख सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन ये पाव भाजी बनकर तैयार होती है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ। मतलब बेसिकली इसमें जितने इंग्रेडिएंट इस्तेमाल होते हैं वो मैं हमने सारे ही डाले हैं। आप इसमें गोभी वगैरह भी ऐड कर सकते हैं या फिर जो भी सब्जियां आपको पसंद हो। पानी की कंसिस्टेंसी उस हिसाब से रखें कि ये थोड़ा थिक भी रहे और बहुत ज़्यादा इसमें लिक्विड फॉर्म भी ना रहे। तो ये देखिए बढ़िया से हमने अभी पानी डाल दिया है क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी बॉइलिंग भी करनी है हमको। अब इसको हम ढक देंगे और 5 से 8 मिनट के लिए इसको हम कुक होने देते हैं। सब्जियां पहले ही हमारी कुक हो चुकी हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा हमको ओवर कुक नहीं करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसमें उबाल आ रहा है, ग्रेवी बहुत बढ़िया है, कलर भी है बहुत ही शानदार आ रहा है। हमने इसमें कोई भी फूड कलर ऐड नहीं किया, ना ही हमने इसमें बीट रूट डाला है। अब इसको इस तरह से मैसर से हल्का सा मैश कर दे जिससे कि सारी सब्जी अच्छे से एक सार हो जाए। तो बहुत ज़्यादा मैशी हम नहीं करने वाले हैं क्योंकि हमको इसी तरह से पसंद है। अगर आपको बहुत ज़्यादा पेस्ट वाला पसंद है तो आप सारी सब्जियों को चाहे तो ग्राइंडर या चॉपर से चॉप भी कर सकते हैं। जब जो सीधे चॉप किया जाता है उससे भी चॉप कर सकते हैं या फिर कुकर में भी एक सीटी लगाकर इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा मैसी पसंद है तो। वरना आप इस तरीके से बनाइए, इसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है और ये बनती भी बहुत जल्दी से है। तो हमने इसको अच्छे से मैश कर लिया है। अब लास्ट में डाल देंगे चॉप किया हुआ धनिया। अब आप इसको बनाकर रख लीजिए और बस पाव को सेकिए और हमारी पाव भाजी बनकर तैयार हो जाएगी। तो कभी-कभी बच्चों के लंच बॉक्स में अगर आप इस तरह की रेसिपीज़ रखेंगे ना तो वो बहुत खुश हो जाते हैं। बच्चों के साथ-साथ आप इसे हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये पाव ले लिए हैं, आप अपने मनपसंद कोई भी पाव ले सकते हैं। इसको बीच से हम कट करेंगे क्योंकि हम इसे सेकने वाले हैं। तो थोड़ा सा सेकने से और भी ज़्यादा ये टेस्टी हो जाता है। तो मैंने इस तरह से बीच से इसे कट कर लिया है। यहाँ पर हमने अब लिया है एक पैन, इसमें हम डाल देंगे बटर, साथ में डाल देंगे थोड़ा सा पाव भाजी मसाला, बिल्कुल थोड़ी सी काश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे, ऑप्शनल है ये। साथ में हमने इसमें धनिया भी डाली हुई है चॉप करके और मिक्स करके इस तरह से पाव डाल दिया है। वो वाली वीडियो स्किप हो गई है तो आप धनिया डालकर इस तरह से पाव को डाल दें और इसको दोनों तरफ से अच्छे से हमें सेक लेना है। इसमें हम नमक नहीं डालेंगे क्योंकि पाव में ऑलरेडी नमक होता है और फिर इस तरह से बहुत ज़्यादा सॉल्टी हो जाएगा तो आप नमक स्किप कर सकते हैं। और इसको दोनों तरफ से अच्छे से हमें सेक लेना है। बटर की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं, आपको जितना इस्तेमाल करना उस हिसाब से। और ये देखिए बढ़िया से हमारे मसालेदार पाव भी हो चुके हैं एकदम रेडी। अगर आपको चीज़ वगैरह इसमें डालनी है तो आप डाल सकते हैं क्योंकि आजकल हर चीज़ में चीज़ डाली जाती है। मैं यहाँ पर स्किप कर रही हूँ। और देखिए बढ़िया से हमारे मसालेदार पाव जो है वो रेडी हो चुके हैं।
तो आप लंच बॉक्स के लिए बनाएं, ब्रेकफास्ट के लिए बनाएं, हस्बैंड्स के लिए बनाएं या फिर कभी भी बनाएं, आप बहुत ही ईजिली इन्हें बना सकते हैं। तो ये देखिए आज का बहुत ही स्ट्रीट स्टाइल हमारा लंच बॉक्स हो चुका है तैयार। अब कुछ लोग कहेंगे कि लंच बॉक्स में ये सब कौन रखता है, तो आप ये सैटरडे के लंच बॉक्स में दे सकते हैं क्योंकि उस दिन हाफ डे होता है। और ये देखिए बहुत ही यम्मी सा हमारा लंच बॉक्स होता है, हो चुका है तैयार। आप इसे घर पर भी बना सकते हैं बिना लंच बॉक्स के भी। बच्चों को इस तरह की चीज़ें बहुत पसंद होती हैं। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन दबा लें, जिससे कि सारे नोटिफिकेशन आपको मेरे फटाफट से मिल जाएं। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.